मानिय अध्यक्षमोदे सनमानिय चवांड सहवान नी जो मुद्धा उपस्तित केला तो खरोकर महत्वपूर्णा आहे तेच अतले जे तीन महत्वाचे प्रश्णाये तेटला पहले आन दातर ये खरस आये कि अपन साधराण पड़े दो नजार आट नव साली रिलायंस ला ताज्यातले काई एरपोर्ट्स दिले तीस वर्श्या करता आपन तेरनाते लीज वर दिले आहे पड़ाता तीजी काई अनिलंबान इंची रिलायंस कंपणी आहे एरपोर्ट्स वर मिन्टेननसी करत नहीं आड़े तेची स्टैटिवीटरी डिव देखे लभरत नहीं तो अमरावती तो अमरावती ला सगल प्हाँ चालला है पीत नाइट लेंडिंग से काम चालला है तीत elabor प्रमिनल्चाही काम चालला है तर या संद्रबार निश्चित पणे आमी तातकाल एडवोकेट जनरल येंचो उपिनियन गियों आता हे सगे डियूस तेंचा वर असलेया मुले एक तर्फी आप लेला येचा ताबा गेता है तो का अशा प्रकार चामी प्रेत्न करू दुसरा हे सगे डियूस जी आता जेचा मुले एडवोकेट बंदा है ते डियूस तेंचा करना वसूल करने चा अटिवर राज्य सरकार चा माध्यमातना एडवोज आपण भरू जने करून नांदेड सरकात चालू असलेला जो एरपोर्ट बन्दा जालेला आहे अश्या प्रकार से एरपोर्ट यह अपलेला सुरू करता है तिल तेमेल हाँ एक मुद्धा येते काड़ा मदे लवकर अपन निकाली कडू दुसरा जो मुद्धा आपन सांगितला कि मुंबई एरपोर्ट चा संदरबाद ता मुंबई एरपोर्ट आणि आपले जी रिजनल कनेक्टिविटी आते चातला मुख्य प्रब्लेम हाय तो कि मुंबई एरपोर्ट ला एक सिंगल रनवे आहे या सिंगल रनवे वर देशा मदे सरवाद जासत लैंडिंग आने टेक ओफ मुंबई एरपोर्ट करता साच्छे पिक्षा जासत रोज लैंडिंग आने टेक ओफ मुंबई एरपोर्ट ला होता आणि आता यतला प्रब्लेम हासा है कि रिजनल कनेक्टिविटी ला आपलेला जर ती वायबल कराएची असेल तर रिजनल कनेक्टिविट्टी ला प्राइम स्लोट लगतो त्या शुए ती वायबल होत नए करन समझा अगरी योतमाल वरंद मांचा आनाईची एत मुंबईला तर दुपार चा विमान दिला तर कोणी येत नए तया पक्षा ते तेमा तेनना स्लोट लगतो सका शा किमा जिते नाइट लैंडिंग ये सल ते रातरी सा अथा मुंबई एरपोर्ट वार सका चे स्लोट देने ची शमता नाई है करण इतला जो प्राबलेम है तो नहीं अंदेर सार के टिकाने दिवसा दिवस भराचा दिला तर ते तला ट्रा होतो है आमी स्वता मुख्यमंत्री साहिब आणी मी तीथे जाओन आलो आमी तेची पुर्णा पाहणी के लिए रनवे रिखिल तैयार जालेला है या पाउस रालेन अंतर तेचा फाइनल कोटिंग रनवे चो हुईल तेचा टर्मिनल बिल्डिंग है तीही अत्तीशे वेग तरता असनार ने तथा पी तो परेंत कि मान जे अपली प्रमुक्ष रहा है तानी जिते पैसेंजर लोड आए अशा ठीकानून काही ना कही स्लोट मुंबई मदे मिलावे या करता रिखेल मुंबई एरपोर्ट अथारिटी सोबत M.I.L. सोबत एक उच्चस तरिये बैटा क कि गेतली जाईल आणी त्याना तश्या प्रकार चे निर्देश जून कही स्लोट्स हे मिलावे या प्रेत्न हा निश्चित पड़े केला जे तिसरा जो विशे आपन सांगितला कि आपले दावपट्टीन सा जे कही त्या डिकानी विस्तारी करन करेंचे अपन या बजेट म कि अपनले प्राब्लेम उधर आ दकाल आता आपन अध अकोल्या सा विचार केला तरह अकोल्या मदे त्या ढिकानी आपन लैंड एक्वाइर केली आता लंबी ओते अपन रूंदी ओत नहीं है त्यामें अडिश्नल लैंड आपकाल करावे लेकेल कि मा मोठे विमान तोना कर ता सम्भाजी नगरला आता पन अट्शे कोट रुपे दिलेख काराण तिथे लैन अक्वार कर०्ध ने अक्विजिशन करता है ते ते में ती करून अपलेला तिथे अडिशनल उत्रोताहिल ता करार सरक्या ठिकाणी तिथे एक्विजिशन ची आवशकता है पन लोकांसा ए पध्यवर्ती एक एरपोर्ट अत्यंता आवोशक है करण आपन माक्चेवस बगितला कि जावेस भ्यानक पूर आला अश्या परिस्तिती मुले एरपोर्ट नसले मुले कनेक्टिविटीस होतना होती कोलापुरला उतरता एतना होतो तीथे पान्याचा वेडा होता तेमले आणि नागरी विमानन विभाग देखिला है पड़ या अपन जसो सांगितला कि काही आपन अपन अपले मेडीसी चांतर गत एरपोर्ट ठेवले एत काही मेडीसी चांतर गत तेवले या सगयाला एक नोडोल एजनसी चांतर गत अपलेला आणावला लगेल तो शे एक हैंगिंग फ्रूट चाहत मजे नानेट सारका एरपोर्ट याचा मात्र मी आपलेल आश्वस्त करतो की जोडे लवकरात लवकर होईल आमी तेसे अत्ता सरकार चावतीन पैशे भरून टाको तेची वसूली माग रिलांस करने हो त्राइल कीमा ती काईदेशेर कारवाई हो आणे तो एरपोर्ट हा नाइट लेंडिंग से शुरू धाला पाईजे या संद्रबात ला प्रहतना मी करू आपन मागनी केला प्रमाणे मुख्यमंत्रयान ना विनंती करून एक उच्चेस तरिया या संद्रबात ली बल्टक मानानी या मुख्यमंत्रयान करे लावली जा शिरडी चा विमांतल लोकरात लोकर नाइट लेंडिंग ची सुविधा निर्मान करना ये सगयात मातो चाई बाइच दे करेंदी चाँ नाइट लेंडिंग चालो है तो म आता परमीशन करता हिनेर्क चालो आणिग चालो एख डर नाइट लेंडिंग करना ये संद्रों आरथ शंकल बाद पैसे दिल two तेसे टेंडरी काड़ला है साड़े सहाशे कोटी रुपयाची अतीशे अध्यावा तशा प्रकारची टर्मिनल बिल्डिंग वलाट्टो तेसे वरकोडरी काड़ाची जाला सेल कि मा एक दून द्यूसा थोईल अपन ती टर्मिनल बिल्डिंग करतो है जेचा मदे अपन सगय प्रकारची अमझे करन तला अपन शिरडी अंतरराष्ट्री एयरपोर्ट मनटला है तेमें अंतरराष्ट्री एयरपोर्ट वर जशे बे असता तशा बे सहीत अपन ही साड़े साशे कोटी रुपयाची टर्मिन टेमप्ररी उल्डिंग एरिया अपन बगितल लाує अथा बाहर दैर केलेला है तो टेमप्ररी होलिंग एरिया जो है अपन टिकारी होल्ड करू शकतो आथा अपन पर्मिशन महांगित लिए आट मलें जिए आपन कैसेंगर दू चयकिंग नंतर लिकों ओंकर मुक्रुला येट्री तेम्पराइड़ी केने फाइबरंड़ी हैं Trust य।ो आपनेंडेरे सेल्वाहलो आइब गूरों पैसेंजर शी आरचनों कार्सियारे नाइब फट Jordi जोतिर अधित्य सिंधियांची बोलो पर्मनंट तला मझे रोची जी परवांगे गयावी लगते तीन अगेता पर्मनंट परवांगे सविश्यापन करू तैसे इनक की लक्षे अलो सा महरात्यात ले प्रत्यक तालुक्यामते हेली पैड कराइछ अधा विमांत अधा मते का अडचनी है अपन सांगितलो रिलाइंस काय होना रहे तयामुलो इच्छा असुन देखिल अपले ला कदाची विमाराच्चु कनेक्टिवीटी करा अडचनी येडारा है नाइट लेंड अधा अधा शांगला अपन गेटलीला है कि प्रत्यक तालुक्यामरे हेली पैड असावे तया करता जागा निश्रीत कराइचे अधेशी मुख्यमंत्री मोज़ें दिले अश्य माजिक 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 है तया शेल अधाल शार्चनी रके दोहरा नाखलेला है का कित्ति टिका यानी पहिला टप्या में देका विमंत्र अक्यों वाहां हेली पाट होना रहेतका अधेम अधे एरोड्रोम क्यों हेली ड्रोम अश्या प्रकाची विवस्ता करेल का शार्चे समाजर प्रेश्ण पहले नातर मानिय बाबाननी जो विशे माड़ला है तर जरूर कराडचा संदरबात अपन बैठागियो और तयार अस्तिल तर पैशेची कुठे ही अड़सर नाए आड़ी माज वयक्तिक मत आहे कि अत्यांत महत्वास अणी स्ट्याटेजिक एरोड है त्याचा में त्याच विचार करून जिथे पुढे ग्रोथ होनार नाए करन हेलिकॉप्टर जमा उड़ता ते उड़ाले नंतर पहले आंदा त्यासा खाली जाता नमग वर दातो तेचे मुले तो एक समोर्शा एरिया क्लियर लागतो बड़ून अश्या प्रकार चा जागा शोधन्या करता है कम अड़ी जाघसा नुटिफिखेशन निगाई साकमेलि तेस नुटिफिखीजर काड़ून अईट दया करन्या तै क्लेकल CTL तस तस त्याटिकंट चा काम आमी शुरू कूँँद।